वल्काब एक्टों तो वीडियो और पासवर्ड को रहे कि इतनी ज्यादा कंफीजन रहती है फेस्बुक का हो इंस्ट्राग्राम का हो स्नाप्चैट का हो जीमेल का हो हम एक बार करके मैं आदत खराब होगी न हमारी की सब चीज फोन में से वह जाती तो हम याद रखनी की तो आपको पासवर्ड में डूल का थिए एक पर बैन बाट को आपको तो कर देना है इससे ही रहे हैं जो आपका करंट पासवर्ड वो आपको यहीं मिल गा ओके मैं आ और ड्रेडी सेव्ट किया हुआ है तो इस तो इससे save tap नहीं हो रहा है तो आपको बस इसको turn on रखना है that's it इससे ज़्यादा कुछ नहीं करना आपको password चेंज करने के लिए भी हमें current password की जरूरत पड़ती है तो current password हमें अभी पता लग जाएगा कहा है तो आपको क्या करने इससे बस simple यहां से कर दो minimize अब आपको पहला वतार हूं कहां मिलेगा आपको मोबाइल फोन में मिल जाएगा सेटिंग्स पर आप जाते हो यहां पर आपको जैसे हलका स्कॉल डाउन करोगे नीचे Google पर टैप करने और इसके बाद आपको यहां पर आप और पर टैप करने आप और फिल विद गूगल पर अब आपको जाना है यहां पर आपको जाना है यहां पर आपको पासवर्ट नहीं मिलते हैं तो आप एक काम करो बैक करो इससे कर दो मिनिमाइस अब आपको एक काम और करना है आपको जाना है जीमेल पर राइट आप करने आपकी प्रोफाइल की आइकन पर टैप करो इसके बाद गूगल अपको टैप करना है जैसे आप गूगल अकाउंट पर टैप करोगे यहां सहल काज़़ स्क्रॉल इतर लेफ्ट की तरफ आप करके स्क्यूरिटी पर आप जाएंगे बस आपको saved login info कर देना है चाहे वो Instagram का हो चाहे वो Facebook का हो चाहे वो Snapchat का हो सबसे पहला काम आपको यही करना है saved login info और हो सकता है कि जब हम लोग लोग इन करते हैं तो हमारा Android मुबाइल फून खुदी हमें option देता है कि save कर लो login info तो आप वहां से save भी कर देते हो या अगर आपने never किया तो दिक्कत आ सकी लेकिन अगर आपने save कर दिया है तो आपको हमेशा आपके passwords यहां मिल जाएंगे कहीं भी भटकनी के जुरूत नहीं है I hope आपको आपका password मिल गया होगा मिल गया है पता चल गया है करन्ट password कहा है तो comment box में yes no जरूर लिग देना I hope उसी के साथ साथ आपको वीडियो भी पसंद आई होगी इफ आई है तो like कर दो चाल को subscribe नहीं क्या हिते subscribe तो thank you so much